हेलो बच्चों, वेलकम बैक। सो, uh, आज का हमारा जो टॉपिक है, जैसा कि आप यहाँ देख रहे हो, that is the analytical theory for ohm's law as per the free electron theory. जो हमारा टॉपिक है free electron theory, हम उसकी हेल्प्स के से एक एनालिटिकल थियोरी डेवलप करना चाह रहे हैं, uh, और उसकी चलिए शुरुआत करते हैं। <clears throat> चलिए, तो एक डायग्राम है, ये डायग्राम आपने ऑलरेडी देख रखा है, इससे पहले वाला जो हमारे क्लास हुई है उसमें आपने इस डायग्राम को देखा है। तो मान लीजिए कि ये जो हमारा पूरा मेटल है, इसकी एक प्लेट पर एक तरफ हमने पॉजिटिव प्लेट, एक तरफ पॉजिटिव प्लेट है, एक तरफ नेगेटिव प्लेट है, और इसमें कोई आईथ इलेक्ट्रॉन है। ऐसे तो इलेक्ट्रॉन इसके अंदर बहुत सारे हैं, लेकिन हमने किसी आईथ इलेक्ट्रॉन के ऊपर अपना स्टडी शुरू कर दिया है। तो हम यहाँ पर लिखते हैं कि एक तरह से आप मान सकते हैं कि सपोज़ द आईथ इलेक्ट्रॉन जो इस पूरे क्रिस्टल के अंदर है, ith electron is experiencing is experiencing the force due to external magnetic, external electric field, external electric field, external electric field E naught. मान लीजिए यहाँ पर एक एक्सटर्नल इलेक्ट्रिक फील्ड है E naught along the X direction. हमने इस डायरेक्शन को एक्स कहा है, तो ये जो एक्स, ये इधर भी एक्स है, चाहे इधर कहो आप माइनस एक्स है, तो हम माइनस प्लस में नहीं, थोड़ा सा बैकग्राउंड में आपको बादल वगैरह सुनाई पड़ेंगे, बारिश का इस समय हो रहा है तो इसलिए, तो ठीक है। तो यहाँ हमने कहा है कि आईथ इलेक्ट्रॉन है जो कि एक्सपीरियंस करता है force due to the external electric field E naught along the X direction. तो वो फोर्स हमारा, अ, एक्स डायरेक्शन में अप्लाई हो रहा है। अब हमने क्या देखा कि, अ, ये कुछ ऐसा हुआ, अ, लेट मी जस्ट ड्रॉ। जैसे मान लीजिए आपके पास एक आइटम यहाँ था, एक आइटम यहाँ था, और कोई इलेक्ट्रॉन आया, वो इलेक्ट्रॉन यहाँ से करके आपके पास ये टकराया, इस जगह पे टकराया। तो किसी टाइम टी पे आप यहाँ थे, इस जगह पे थे आप टी टाइम पर, इस आइटम की इस टक्कर को देख रहे थे, इलेक्ट्रॉन की इस आइटम से टक्कर देख रहे थे, तो आईथ इलेक्ट्रॉन यहाँ टकराया। इससे पहले वाला जो टाइम था वो था मान लो टी आई, ठीक है। तो जब आपने टक्कर देखी वो टाइम टी पे देखी, और इससे पहले इस इलेक्ट्रॉन की टक्कर किसी इनिशियल टाइम टी आई पे हुआ था, तो आपके लिए ये कोई इनिशियल टाइम रहा होगा जब ये आपने टक्कर देखी, और अभी आप किसी फाइनल टाइम पे खड़े हो जिसकी वैल्यू टी है। तो आपको लिखना है कि सपोज द आईथ पार्टिकल और electron is experiencing the force due to the external electric field E zero along the x direction at a time, यहाँ पे लिख दें एट time t, किसी टाइम टी पर आपने इसको देखा। अब आप लिखें before this collision its last collision was at time t one. तो its last collision, its last collision was at time T I कह दो, एट टाइम टी आई। तो इस बात को जो, इस बात को मैं बार-बार आपसे इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि यही चीज़ आपको समझनी है कि अभी किसी टाइम टी पर हम देख रहे हैं, यहाँ पे लिखा ना एट टाइम टी हमने देखा है, और इसका जो इससे पहले वाला जो टाइम था वो टी, अ, टाइम था। तो अब जब ये टी है जिसको कि हम कह सकते हैं इनिशियल टाइम, तो इसे हम कहेंगे इनिशियल टाइम। अब आप लिखोगे at this initial time, at this initial time the velocity was, at this initial time the velocity was U I. तो जब वो टाइम टी आई रहा होगा उसमें वेलोसिटी यू आई है। And at some final time, and at some final time t the velocity is, at some final time t the velocity is V I. तो किसी टाइम टी आई जो पुराना टाइम था जब से शुरुआत मानी है वो यू आई वेलोसिटी थी, और जब आप किसी टाइम टी पे देख रहे हो तो उस समय आपको वेलोसिटी वी आई दिख रही है। तो अब यहाँ पर टाइम डिफरेंस कितना है, तो आप लिखोगे the time difference in this process, the time difference between collisions, the time difference, the time difference between collisions कितना है, T minus T I, final time minus initial time, and the acceleration कितना होगा, एक्सेलरेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन, एक्सेलरेशन जो काम कर रहा है इलेक्ट्रॉन पे वो कितना है। देखो आपको मालूम है F is equal to E time E naught होगा, ई नॉट तो इलेक्ट्रिक फील्ड है किसी इलेक्ट्रॉन पर लग रहा है, और एफ इज इक्वल टू क्या होता है, मास इंटू एक्सेलरेशन, तो ये वैल्यू हो जाएगी। तो यहाँ से एक्सेलरेशन कितना निकल के आएगा, यहाँ से एक्सेलरेशन निकल के आएगा E E naught by M. तो यहाँ पे this time difference between collision is T minus T one, और जो एक्सेलरेशन है इलेक्ट्रॉन का दैट इज़ दिस, ये एक्सेलरेशन है। तो अब हमारे पास इनिशियल वेलोसिटी है, हमारे पास फाइनल वेलोसिटी है, हमारे पास एक्सेलरेशन है। सो हम, अ, वेलोसिटी इक्वेशन से यहाँ पर कुछ लिख सकते हैं। सो आप लिखोगे by velocity equation, By velocity equation we may write, by velocity equation we may write, क्या लिखते हो इसे वेलोसिटी इक्वेशन क्या है, मैं आपको यहाँ शॉर्ट में अगर लिख दूँ तो v बराबर u plus A T, accelerate हो रहा है तो, तो इस हिसाब से आपके पास हो जाएगा v I is equal to U I plus acceleration time, जो टाइम डिफरेंस है। तो ये इसको मैं, अ, यहाँ पर अलग से, sorry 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 just minute, choose कर लिया मैंने, ये आपको मैंने यहाँ पर इस चीज़ को as a equation number one हम यहाँ पर मार्क कर देते हैं, ठीक है। ये तो आयथ पार्टिकल के लिए था, तो आप यहाँ पर कहोगे कि this equation was true for the ith particle, ये ट्रू था, true for the ith particle. इसी तरह की इक्वेशन हम लिख सकते हैं फर्स्ट इलेक्ट्रॉन के लिए, सेकंड इलेक्ट्रॉन के लिए, थर्ड इलेक्ट्रॉन के लिए। तो आप लिखोगे this equation is true for the ith electron, but in material ith particle था, in, in the, in the metal, जो आपका मेटल है, in the metal, in the metal there are n such electron. हम उस मेटल के अंदर कहें तो वहाँ बहुत सारे इलेक्ट्रॉन लाखों की संख्या में है। तो आप लिख सकते हो so, so, so equation similar to, so equation similar to equation 1 may written for all these electrons, all these electrons as, कैसे लिख सकते हो आप, लिखो फर्स्ट पार्ट के कोई, कोई इलेक्ट्रॉन यू वन मान लो, तो V one is equal to U one E upon E naught by M T naught minus T one. इसी तरह से आप लिख सकते हो V two is equal to some initial velocity U two, electric field सबके लिए वही है, कोई टाइम है मान लो टी टू, इस तरह से कोई टाइम है। तो इस तरह से आप और सारी इक्वेशंस लिख सकते हो। अगर आपके पास एन इलेक्ट्रॉन है तो आप यहाँ पर इस तरह की एन इक्वेशंस आराम से लिख सकते हैं विदाउट एनी डिफ़िकल्टी। अब हमें यहाँ पर समझना है कि जब टक्कर हुई होगी, सब एक चीज़ समझो, जैसे हमने कहा इधर से पार्टिकल आया, टक्कर हुई, इधर गया, तो इसकी इनिशियल वेलोसिटी आपने कहा यू आई है, ठीक है, और फिर कहीं टक्कर हुई तो यहाँ इसकी वेलोसिटी we आई, इसके बाद फिर से ये इधर भागा तो इसके लिए यू आई इस डायरेक्शन में है, फिर यहाँ कहीं टक्कर हुई, इसके लिए भागा, तो इस तरह से वी आई डायरेक्शन में है। तो हम ये देख रहे हैं कि किसी भी इंस्टेंट पर अगर हम यू आई की डायरेक्शन लेते हैं तो वो डायरेक्शन पॉजिटिव डायरेक्शन में भी हो सकती है और निगेटिव डायरेक्शन में भी हो सकती है। देख रहे हो ना, यहाँ पे वेलोसिटी जो यू है और ये यू है, तो ये पॉजिटिव डायरेक्शन में भी हो सकती है, निगेटिव डायरेक्शन में भी हो सकती है। तो आपको इस बात को ध्यान रखना है कि यू के साथ हमारे कोई दोनों तरह के डायरेक्शंस पॉसिबल हैं। तो यहाँ पे लिखोगे it is also important to note that after collision, after collision U I, जो यू आई आप मान रहे हो, it, uh, may be positive, U I may be positive और निगेटिव। यू की डायरेक्शन पॉजिटिव निगेटिव दोनों हो सकती है। तो अब हम यहाँ पे लिखेंगे by concept of drift velocity, by concept of drift velocity, uh, we may, we, we have to consider, by concept we have to consider the average, we have to consider the average of all V's. जितनी V है उनका एवरेज लेना पड़ेगा। तो हमारे लिए drift velocity मतलब क्या हो जाएगा, V1 plus V2 इस तरह से होते होते वी एन के लिए आप, और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन एन है, इस तरह से आप करोगे। तो ऐसा करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ऐसा करने के लिए आपको ये करना पड़ेगा कि आप लिखोगे U one plus E upon E naught by M T minus T one plus U two plus E upon E naught minus M T minus T two, और इस तरह से U, uh, N N, uh, plus E upon E naught minus M T minus T N, ऐसे आपको लिखना पड़ेगा और ये सब आपका डिवाइड होगा कैपिटल एन से। अब यहाँ पर मैं कह रहा हूँ कि, अ, यहाँ पर आपको एक चीज़ देखने को मिलेगी, जैसे आपने यहाँ पे देखा ये यू वन है, तो हो सकता है ये पॉजिटिव हो, देयर इज़ अ पॉसिबिलिटी कि यू, यू फाइव इसमें आया होगा जो कि निगेटिव हो, जो एग्जैक्टली यू वन के अपोजिट हो, तो ऐसी स्थिति में यू वन यू फाइव से कट जाएगा। ऐसे यू टू है, यू टू पॉजिटिव हो सकता है, वहाँ पर कोई यू एटीन हो जो यू टू के अपोजिट हो, तो वो यू एटीन से यू टू कट जाए। तो कहने का मतलब मेरा ये है कि यहाँ पर यू की चूँकि सभी तरह की डायरेक्शंस पॉसिबल हैं, जो हमारे इनिशियल वेलोसिटी हम ले रहे हैं उसकी सभी तरह की डायरेक्शंस पॉसिबल हैं। तो अब इन सारी पॉसिबिलिटी का एक मतलब ये भी निकाला जा सकता है कि ये सारे यू आपस में कैंसिल हो जाएँगे। तो यहाँ पे आप लिख सकते हो since, um, since, um, velocity uh, U may possible in all directions, may possible in all directions, so, so they may cancel each other, cancel each other. तो अभी सभी डायरेक्शन में हो सकते हैं तो कैंसिल कर देंगे, तो हमारे पास वी डी की वैल्यू आ जाएगी E E naught by M. अब यहाँ पे हमारे पास हो जाएगा T minus, sorry, T minus T one plus T minus T two, फिर इस तरह करते करते T minus T N and divided by N, इस तरह से लिख सकते हैं। अब यहाँ पे एक चीज़ आपको खास जाननी ज़रूरी है कि ज़रूरी नहीं है कि टी माइनस टी वन, मान लो यहाँ पर एक, एक मिली सेकेंड है, तो हो सकता है टी माइनस टी टू दो मिली सेकेंड हो, हो सकता है T minus T three point five milli second हो, हो सकता है T minus T N three milli second हो, क्योंकि सब टक्करों के बीच में है तो रैंडमनेस है टक्कर में, तो उस लिहाज से तो यहाँ पर इस तरह की वैल्यूज़ पॉसिबल हो सकती हैं। तो अब हम क्या करेंगे कि अब हम ये जो पूरा टर्म है, ये जो पूरा टर्म आप यहाँ पे देख रहे हो इस ब्रैकेट के अंदर है, आ, डिवाइडेड बाई एन, ये एक्चुअल में एक मीन टाइम मतलब एक एवरेजिंग वाली बात हो रही है, तो इसको रिप्रेजेंट कर रहा है। तो हम इस चीज़ को एक वैल्यू दे देते हैं, हम इसको कुछ मान लेते हैं, हम मान लेते हैं कि इसकी क्या कुछ अपनी एक वैल्यू है। तो यहाँ पे लिखें consider, consider, just let me write this, tau, tau is t minus t1 plus t minus t2 and इसी तरह से t minus tn and divided by n, and this is the average, this is the average, इसे हम कह सकते हैं average free time for n electrons between n electrons between the collision, between the collision. N electrons हैं वो सब कोलाइड कर रहे हैं सब लगातार एक दूसरे से, तो उस प्रोसेस के दौरान जो भी कुछ आपका मिल रहा है वो यहाँ पर है। तो इसका मतलब है so V D is equal to V D is equal to E time E zero by M tau, ये टाउ आ गया। या हम लिख सकते हैं V D is equal to E time tau by M, इसको ब्रैकेट में कर दें, आपके पास हो गया ई नॉट। तो यहाँ से आपको दिख रहा है कि drift velocity is proportional to applied electric field. This is an important result, this is an important result. तो यहाँ पे लिखोगे ये इक्वेशन नंबर मेरे ख्याल से वन था तो suppose this is equation number two. तो आप यहाँ लिख सकते हो equation two suggested that drift velocity increases linearly with the applied electric field. Drift velocity increases linearly with the applied electric field. Also यहाँ पर आप लिख सकते हो also E tau by M is mu D, इसको हम म्यू डी कहते हैं और ये एक ड्रिफ्ट मोबाइलिटी को रिप्रेजेंट करता है। This is the drift mobility, drift mobility. तो यहाँ पे लिखोगे the the constant E tau by M is represented by a symbol mu D which is the drift mobility. तो आपके पास फॉर्मूला आ गया, so V D is equal to mu D time applied electric field, ये आ गया आपके पास इक्वेशन आ गई। ओके, एक चीज़, एक इक्वेशन है जो ट्वेल्थ क्लास में भी आप पढ़ते हो करंट डेंसिटी के टर्म में, तो यहाँ पे लिखोगे just a minute, for current density, for current density the relation may written as, for current density the relation may written as, कैसे लिख सकते हो रिलेशन, जे बराबर एन ई वी डी। तो यहाँ से जाएगा जे बराबर N E mu D time E zero, या लिख सकते हो J is equal to sigma time E zero where sigma is N E mu D, and ये सिग्मा और कुछ नहीं है, ये हमारा कंडक्टिविटी है, जिस मटेरियल के लिए आप ये सारा कहानी कह रहे हो ये उसकी कंडक्टिविटी है। तो we get J is equal to sigma time E. This is nothing but the very famous Ohm's law. This is the Ohm's law. So इस तरह से हमने देखा है कि किस तरह से हम एक बहुत ही अच्छे तरीके से, बहुत ही प्रॉपर तरीके से जो हमारे पास इक्वेशन है free electron theory की जो बातें चल रही थी, उस free electron theory से हमने क्या कैलकुलेट कर दिया, ohm's law. तो this was a success for Ohm's law अपने समय में। और आपने यहाँ पर कंडक्टिविटी को डिफाइन किया है। अगर आप रजिस्टिविटी डिफाइन करना चाहते हो, resistivity is reciprocal of conductivity, तो ये हो जाएगा one upon N E mu D. ये सारी चीज़ें आपको यहाँ जाननी ज़रूरी है। जैसे आपके पास सवाल हो सकता है आया हो कि सर ये तो जब रिप्लेस हो गई है आने वाले समय में तो हम इसे क्यों पढ़ें, क्योंकि यहाँ से हम कुछ टर्म देख रहे हैं, हम यहाँ कंडक्टिविटी के टर्म को देख रहे हैं, हम यहाँ पर ड्रिफ्ट मोबाइलिटी के टर्म को देख रहे हैं, हम यहाँ पर रजिस्टिविटी के टर्म को देख रहे हैं, ड्रिफ्ट velocity, drift mobility, ये सारे टर्म हमको कभी ना कभी आगे आने वाले समय में जब हम कंडक्टर्स के लिए कुछ कर रहे होंगे तो वहाँ हमें इसकी आवश्यकता पड़ेगी, बहुत ज़रूरी पड़ेगी। तो this is the this is the mathematical portion जो कि जिस तरह से हम drift velocity के एक्सप्रेशन को कैलकुलेट कर सकते हैं और drift velocity के एक्सप्रेशन से हम आपको ohm's law डिराइव करके दिखा रहे हैं। So this is an important part of this theory, ठीक है। तो ये था जो मैथमेटिकल पोर्शन मुझे आपके साथ डिस्कस करना था। हेलो बच्चों, सो अभी हम लोग एक और चीज़ उसी कंटिन्यूएशन में पढ़ते हैं और वो है कि इस थ्योरी की मेरिट्स क्या थी और इस थ्योरी के ड्रॉबैक्स क्या थे। मेरिट मतलब उसकी खूबियाँ क्या थी, ड्रॉबैक मतलब उसकी कमियाँ क्या थी, किन जगहों पर ये थ्योरी थोड़ा सा हमें कमज़ोर दिख रही थी, असफल तो कहना शायद थोड़ा सा हार्शनेस हो जाएगी, कहाँ पर उसमें गुंजाइश थी सुधार की। तो जैसे ड्रूड मॉडल जो है, जिसको कि हम classical theory of free electron gas या free electron गैस मॉडल कहते हैं, उसने सक्सेसफुली एक्सप्लेन किया था इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी को कि अलग अलग मेटल्स के अंदर कैसे कंडक्टिविटी होती है, यानी कि वो एक तरह से आप कह सकते हो ओम लॉ को अच्छे तरह समझा ले गई थी। इस थ्योरी ने थर्मल कंडक्टिविटी को भी समझा दिया था और साथ ही साथ इसने दोनों के बीच के रिलेशन को भी बताया था। टेम्परेचर के साथ किस तरह से रेजिस्टेंस मेटल्स का चेंज होता है, इसको भी थ्योरी काफ़ी अच्छे से समझा पा रही थी। बट ये फेल हो रही थी to explain the many important experimental observations. देखो ऐसा होता है बच्चों की जैसे विज्ञान की दुनिया में मान लीजिए हमने कोई बात कही और उस चीज़ को एक्सपेरिमेंटली हमने प्रूफ कर दिया, आ, अब क्या हुआ, लोगों ने उसको मान लिया कि हाँ ठीक है आपकी बात मैंने देख ली। दस साल बाद लोगों को टेक्नोलॉजी में समझ बढ़ गई, तो लोग क्या करते हैं दस साल बाद फिर उसी प्रयोग को नए तरीके से करते हैं, नई टेक्नोलॉजी से करते हैं, ये सोच करके कि हो सकता है टेक्नोलॉजी की सीमाओं की वजह से पिछली बार हम लोगों ने जो एक्सपेरिमेंट किया उसमें कुछ छूट गया हो, और आप जब टेक्नोलॉजी बढ़िया हो गई है तो वो चीज़ें हम हो सकता है पा लें। इसी उम्मीद में इसी तरह की परसेप्शन के साथ एक्सपेरिमेंट करते हैं और साइंस ग्रो करती है। तो कुछ एक्सपेरिमेंट हुए जो कि उन ड्रूड के बाद, मतलब काफ़ी समय बाद थे, दस बीस पच्चीस साल बाद, लेकिन उन एक्सपेरिमेंट के रिजल्ट हमारी थ्योरी के साथ चैलेंज हो रहे थे, वो ठीक से मैच नहीं कर रहे थे। जैसा एक कुछ तीन हमने एग्जाम्पल ले लिए हैं। ड्रूड मॉडल सजेस्टेड दैट कि जो कंडक्टिविटी है वो प्रोपोर्शनल होनी चाहिए one upon under root T के, अंडर रूट टी का यहाँ पर होना चाहिए। लेकिन एक्सपेरिमेंटली ये देखा गया कि ये जो कंडक्टिविटी है ये प्रोपोर्शनल होती है सिर्फ टी के। तो थ्योरी कहती है इसकी dependency one upon under root T होनी चाहिए, लेकिन जो एक्सपेरिमेंट कहते हैं नहीं, इसकी डिपेंडेंसी वन अपॉन टी होनी चाहिए। तो इसका मतलब है क्लासिकल थ्योरी फेल हो रही थी यहाँ पर इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी को कम्प्लीटली पूरी तरह से एक्सप्लेन करने में। ये थोड़ा सा यहाँ कमी दिख रही थी ना कि थ्योरी के रिजल्ट कुछ और है, एक्सपेरिमेंट के रिजल्ट कुछ और है। दूसरा है कि classical theory suggested that specific heat does not depends upon the temperature. बच्चों स्पेसिफिक हीट आप लोगों ने पढ़ी है, इसके बारे में बेसिक आइडिया ये है कि किसी भी मटेरियल का, सॉलिड है लिक्विड है, किसी भी मटेरियल को अगर हमें गर्म करना है तो हमें उसको हीट देना पड़ेगा। अब मान लो हम उस मटेरियल को गर्म कर रहे हैं ताकि उसका टेम्परेचर एक डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ जाए, तो किसी मटेरियल का टेम्परेचर एक डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाने के लिए उसको जितनी हीट देनी पड़ती है उस हीट को हम उसकी स्पेसिफिक हीट कहते हैं, यूनिट मास अगर आपने लिया है। तो देखा यह गया था कि एक्सपेरिमेंटली, मतलब थ्योरी कहती है कि स्पेसिफिक हीट जो है वो डिपेंड नहीं करती टेम्परेचर पर। टेम्परेचर आपने चालीस डिग्री रखा, पैंतालीस डिग्री रखा, मटेरियल की स्पेसिफिक हीट उतनी ही रहेगी। लेकिन एक्सपेरिमेंट ये सजेस्ट कर रहे थे कि स्पेसिफिक हीट जो होती है सॉलिड्स की वो टेम्परेचर पर डिपेंड करती है। ख़ास तौर पर अगर लो टेम्परेचर है तो स्पेसिफिक हीट बहुत तेज़ी से घटती है। ये चीज़ उस समय नहीं समझा पा रहे थे ड्रूड के मॉडल की सहायता से कि आखिर कैसे स्पेसिफिक हीट डिपेंड हो गई टेम्परेचर पर और कैसे वो लो टेम्परेचर पर और लो होती है स्पेसिफिक हीट। तो एक चैलेंज था। अच्छा, ड्रूड का मॉडल ये कहता है कि जो कंडक्टिविटी है वो प्रोपोर्शनल होती है एन के। एन जो होता है वो होता है कंसंट्रेशन ऑफ द इलेक्ट्रॉन. किसी भी मटेरियल के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन मौजूद हैं, उनकी डेंसिटी कितनी है, वो है हमारा एन। तो ये थ्योरी कहती है कि कंडक्टिविटी प्रोपोर्शनल होता है एन के, जहाँ delta is the electrical conductivity, sigma is the sorry sigma is the electrical conductivity और N is the concentration of the electron. But it has been observe that, देखा क्या कुछ गड़बड़ देखी हमने कि जो कंसंट्रेशन है इलेक्ट्रॉनों का, जिंक का, कैडमियम का, एल्यूमिनियम का, गैलिनियम का, इनका कंसंट्रेशन, इलेक्ट्रॉन कंसंट्रेशन काफ़ी ज़्यादा है। तो थ्योरी के हिसाब से भी इसका कंडक्टिविटी ज़्यादा होनी चाहिए। लेकिन देखा यह गया कि इनकी कंडक्टिविटी होती तो है ज़्यादा, लेकिन सिल्वर और कॉपर से कम होती है। तो आप कहोगे भाई सिल्वर कॉपर से क्या दिक्कत हो गई आपको? अरे उनकी भी होगी कुछ ज़्यादा है तो क्या दिक्कत यहाँ पर यह है कि सिल्वर और कॉपर का जो कंसंट्रेशन इलेक्ट्रॉन का यानी एन की वैल्यू वो कम है, जबकि जिंक और कैडमियम, एल्युमिनियम, गैलीनियम इनका concentration, electron concentration, electron density काफ़ी ज़्यादा है। तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा होने के बावजूद भी जिंक वगैरह एलिमेंट का कंडक्टिविटी कम है और सिल्वर कॉपर का कंसंट्रेशन कम होने के बावजूद भी उनकी कंडक्टिविटी ज़्यादा है। तो वही लिखा है, but electrical conductivity of silver and copper is larger than the zinc, cadmium, aluminium, gallium. So इसका मतलब है कि free electron theory फेल हो रही थी इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी बिहेवियर को पूरी तरह समझाने के लिए। तो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी में दो बार हमने इशू देखे। पहले पॉइंट में देखा कि किस तरह से वो टेम्परेचर के साथ उसका वन बाई रूट टू और वन बाई टी का एक मसला हो गया, और दूसरी तरफ देखा कैसे वो कंसंट्रेशन के साथ हर बार जस्टिफाई नहीं हो पा रही थी एक्सप्रेशन।
अच्छा, अब यहाँ पर एक और चीज़ है कि करेक्शन कैसे किया गया classical theory free electron gas में जब इस तरह कमियाँ देखी तो करेक्शन क्या किया गया। उससे पहले ज़रा समझ लें कि किन किन बेसिक एजम्पशंस पर ये थ्योरी खड़ी थी। इस चीज़ को मुझे थोड़ा पहले आपको बताना चाहिए था, लेकिन आप लोग अपने नोट्स में लिख लीजिएगा कि जो classical theory of free electron for metal is based upon certain assumptions. कोई भी थ्योरी, अधिकतर जो थ्योरी होती है वो किसी न किसी किसी न किसी अजम्पशन पर, किसी न किसी एक फैक्ट पर आधारित होती हैं, और उस फैक्ट में अगर दिक्कत हो जाती है तो पूरी थ्योरी में दिक्कत हो जाती है। जैसे एक एजम्पशन ये था कि within the metallic crystal the valence electrons are free to move between the ions similar to the gas in the chamber and this is also called the electron gas. कहने का मतलब ये है, जैसे आपने गैस का चैम्बर लिया, सपोज गैस चैम्बर मतलब आपके घर का एलपीजी सिलेंडर है, उसके अंदर गैस भरी है। अब वो गैस के मॉलिक्यूल पूरे सिलेंडर के अंदर कहीं भी गति करने के लिए फ्री है, लेकिन बाहर नहीं जा सकते। इसी तरह से मेटल का जो क्रिस्टल है उसके अंदर इलेक्ट्रॉन गैस की तरह भरे हुए हैं और वो अंदर ही अंदर कितनी भी चाहें, जिस भी डायरेक्शन में चाहें जा सकते हैं, लेकिन अपने आप उसे बाहर नहीं निकल पाएंगे। तो वही लिखा है कि जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन मतलब आउटर मोस्ट ऑर्बिट के इलेक्ट्रॉन जो फ्री हो चुका है, they are free to move between the ion similar to the gas chamber. तो जो, um, क्रिस्टल के अंदर आयन है, बहुत सारे मेटल के अंदर आयन है, उन आयनों के बीच से होते हुए ये बिल्कुल फ्री गैस की तरह से घूम सकते हैं इलेक्ट्रॉन, ऐसा माना गया। दूसरा माना गया कि इलेक्ट्रॉन जो है उनके बीच में कोई रिपल्सन नहीं है। अब यहाँ पर एक इशू, जाहिर सी बात है आप कहोगे भाई कूलम फोर्स तो काम करता ही है, इलेक्ट्रॉन है तो इलेक्ट्रॉन तो कूलम फोर्स को ऑब्जर्व करेंगे ही, तो मानना तो चाहिए कि इलेक्ट्रॉन के बीच में रिपल्सन है, मानते, लेकिन उससे गणित बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाती है। तो कई बार क्या हुआ कि गणित को थोड़ा सिंप्लीफाई करके रिजल्ट को थोड़ा जानने के चक्कर में हम लोगों ने कुछ ऐसे एजम्पशन मान लिए जो कि रियलिस्टिक नहीं थे। चलिए, तीसरा पॉइंट था कि potential due to positive ion is completely uniform. देखो ऐसा था, ये माना गया कि जो एटम है क्रिस्टल के अंदर वो बहुत ही सलीके से सजे हुए हैं और इन, और इनकी वजह से, इन, इन आयनों की वजह से जो पोटेंशियल है वो एक तरह से कांस्टेंट वैल्यू है, वो मतलब या कह लो नियर टू जीरो मान लिया गया, ऐसा उन लोगों ने माना, ड्रूड ने माना था। तो potential due to positive ion is completely uniform, uniform है। तो यूनिफॉर्म होने के मतलब अगर उसका जब भी आप डेरिवेटिव लेते थे तो हमेशा जीरो होता था, और, और एक्स का डेरिवेटिव तो ये जो होता है ये फोर्स होता है, फोर्स जो होता है वो डिपेंड करता है पोटेंशियल के डेरिवेटिव पर। तो अगर आपने वी को कांस्टेंट मान लिया, यूनिफॉर्म मतलब कांस्टेंट मान लिया, तो जाहिर सी बात है फोर्स नहीं काम करेगा, फोर्स नहीं काम करेगा तो इलेक्ट्रॉन फ्री बिहेव करेंगे। तो यहाँ पर ये माना गया कि potential due to positive ion is completely uniform so that the electron can move freely in the crystal without any change in their energy. मुक्त हैं, हर तरफ गति कर सकते हैं, तो ऐसा मान लिया गया, इसलिए फ्री इलेक्ट्रॉन गैस थ्योरी कही गई थी, जो कि सही नहीं है, आपको सेंस हो रहा होगा। और चौथा था द एनर्जी डिस्ट्रीब्यूशन या velocity distribution of electron within the metal crystal is following the Maxwell Boltzmann distribution law.
1900 में यही एक डिस्ट्रीब्यूशन लॉ फिजिसिस्टों के सामने था कि इलेक्ट्रॉन किस तरह से गति और एनर्जी को कैसे डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, एनर्जी कैसे डिस्ट्रीब्यूशन होता है। तो ड्रूड ने 1900 में जब ये मॉडल प्रपोज किया अपना, अ, फ्री इलेक्ट्रॉन गैस मॉडल, तो उन्होंने कहा कि ये जो गैस की तरह बिहेव कर रहे हैं इलेक्ट्रॉन, वो वेलोसिटी एनर्जी के बंटवारे के लिए मैक्सवेल बोल्ट्जमैन नियम का इस्तेमाल करते हैं। जैसे, जैसे हम क्या कहते हैं, जैसे हमारे यहाँ भी भारतीय संस्कृति में, हमारे भारत में है कि अगर, आ, मतलब अलग-अलग धर्म के लोगों के शादियों के, उनके पारिवारिक समारोहों के अपने अलग-अलग नियम हैं, है ना। हम हिंदू हैं तो हम हिंदू रीति रिवाज से काम करेंगे, आप ईसाई हो तो आप ईसाई रीति रिवाजों के साथ काम करोगे। ओ गॉड, तो इस तरह से मैक्सवेल बोल्ट्जमैन डिस्ट्रीब्यूशन लॉ था जो कि, अ, उस ज़माने में गैसेस के लिए इफ़ेक्टिव था। तो ये माना गया कि यही चीज़ इलेक्ट्रॉनों के लिए भी इफ़ेक्टिव है। ये सारे अजम्पशंस थे। लेकिन अब हुआ क्या, समय बदला। वो ऐसा समय था जब बहुत कुछ विकास हो रहा था, क्वांटम थ्योरी डेवलप हो रही थी। So after the discovery of wave mechanics by Schrodinger in 1926, Pauli exclusion principle in 1927, it becomes clear that electrons are the quantum particles. पहली बात तो ये पता चला इलेक्ट्रॉन क्वांटम रूल को फॉलो करने वाले कोई एज, मतलब एलिमेंट है, एलिमेंट कह रहे पार्टिकल है, and must follow Fermi Dirac statistics, मतलब वो फर्मी डिराक स्टैटिस्टिक्स को फॉलो करेंगे। तो जो हम मान रहे थे कि वो मैक्सवेल बोल्ट्जमैन नियम को फॉलो करेंगे, ये गलत हो गया। वो किसको फॉलो करेंगे? वो फर्मी डिराक स्टैटिस्टिक्स को फॉलो करेंगे। ये चीज़ हो गई। अब फर्मी डिराक स्टैटिस्टिक्स कई मायनों से या काफ़ी तरह से मैक्सवेल बोल्ट्ज से अलग है, तो जाहिर सी बात सारे नियम बदल गए, काफ़ी हद तक बदल गए। तो यहाँ आप लिखोगे in this context Sommerfeld develop the quantum version of the free electron theory which is called the free gas model. तो इस तरह से सोमरफील्ड ने Fermi, Fermi gas free electron theory को फर्मी गैस मॉडल से रिप्लेस कर दिया। ओके, चलिए इस यहाँ तक अभी रुकते हैं, थोड़ा मौसम में ज़्यादा डिस्टर्बेंस है और, अ, आवाज़ काफ़ी डिस्टर्ब हो रही होगी, तो अगले, अ, पोर्शन में हम लोग इसको और डिटेल में पढ़ेंगे, density of state के बारे में बात करेंगे। चलिए फिर अपना ध्यान रखिए, have a nice day, take care, bye bye.